Final revision में आपका स्वागत है और मैं हूं YASH. आज हम बात करेंगे FENNON, FRANTZ FENNON के बारे में। इनका जन्म 20 जुलाई 1925 को कैरिबियन आइलैंड की एक फ्रेंच कॉलोनी मार्टिनिक में हुआ था। चलिए इनके फेमस वर्क्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहला है the rest of the earth. इसमें जो ब्लैक पीपल के ऊपर उपनिवेशवाद या कॉलोनियलिज्म के साइड इफेक्ट के बारे में बताते हैं। इनके अन्य वर्क्स हैं, पहला ब्लैक स्किन वाइट मार्क्स 1952 में, अ डाइंग कॉलोनियलिज्म 1959 में, the rest of the earth 1961 में हम देख चुके हैं, टुवर्ड्स the African revolution 1962 में तथा एलिनेशन And फ्रीडम 1951 to 60। ये इनकी कुछ बुक्स के नाम है। अब इन्होंने ना कॉलोनियलिज्म को हटाने की बात कही है और इसके लिए वायलेंट रिवॉल्यूशन का साथ लेने की बात कही है, मतलब हिंसक गतिविधि के माध्यम से रिवॉल्यूशन करने के समर्थक थे। ये बात उन्होंने अपनी कृति the rest of the earth में कही। इसके अलावा उनकी book the black skin and white marks में उन्होंने ये बात कही कि उपनिवेशवाद या कॉलोनियलिज्म के अंतर्गत जो कॉलोनाइजर है और जो कॉलोनाइज्ड कंट्री है, दोनों ही डिप्रेशन में रहते हैं, दोनों को ही नुकसान होता है। अब इनकी डीकोलोनाइजेशन की थ्योरी के बारे में बात करते हैं तो वो वायलेंट रिवॉल्यूशन का समर्थन करते थे। अब क्यों करते थे वायलेंट रिवॉल्यूशन का समर्थन? उनका मानना था कि ये जो कॉलोनाइजेशन हुआ है ना, ये भी तो वायलेंस के बेस पर ही हुआ है, तो ये भी एक प्रकार से वायलेंट वर्ल्ड है जिसमें जो लोग हैं वो पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर में रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, नेगेटिव थिंकिंग के साथ रहते हैं, परेशान रहते हैं। इसीलिए नए तरह की ह्यूमन सोसाइटी बनाने के लिए, डीकोलोनाइजेशन लाने के लिए वायलेंट रिवॉल्यूशन ज़रूरी है। FENNON ने डीकोलोनाइजेशन को भी दो तरीके से करने को कहा है। पहला फिजिकली, मतलब जो भी कॉलोनाइजर हैं उनको फिजिकली देश से बाहर निकाल दें, और दूसरा है साइकोलॉजिकली, मतलब जो भी अश्वेत पीपल हैं, जो भी कॉलोनाइज्ड लोग हैं, वे अपने अंदर श्रेष्ठता का भाव जागृत करें, ये थिंकिंग पैदा करें कि अश्वेत लोग भी श्रेष्ठ होते हैं, उनका भी एक अलग महत्व होता है दुनिया में। ये था FENNON का डीकोलोनाइजेशन। अब हम FENNON के डबल कॉन्शियसनेस के आइडिया की बात करते हैं। ये आइडिया FENNON से पहले WEB du Bois ने दिया था, फिर FENNON ने इसे यूज़ किया। वे कहते हैं अश्वेत लोगों में दो तरह की कॉन्शियसनेस पैदा होती है। पहली है नेटिव कॉन्शियसनेस, जिसमें अश्वेत पीपल अपने Culture को जानते हैं, सोसाइटी के बारे में जानते हैं, अपनी लैंग्वेज को फॉलो करते हैं। दूसरा है वेस्टर्न कॉन्शियसनेस, इसमें अश्वेत लोग अपने Culture को, सोसाइटी को, लैंग्वेजेस को इन्फीरियर या पिछड़ा हुआ मानकर धीरे धीरे वेस्टर्न Culture को, वेस्टर्न लाइफस्टाइल को अपनाने की कोशिश करते हैं, उनकी तरह बनने की कोशिश करते हैं। और इस परिवर्तन को आइडिया ऑफ ब्लैकनेस कहा है FENNON ने, जिसे उन्होंने अपनी book black skin white mask में बताया है। अब ये ब्लैक पीपल ऐसा सोचते क्यों है खुद को? तो इसके लिए FENNON वाइट पीपल के द्वारा बनाई गई वाइट मैन्स बर्डन थ्योरी को कारण बताते हैं। ये थ्योरी ऐसी है कि जो वाइट पीपल हैं वो कहते हैं कि उनका Culture सुपीरियर है, रैशनल है, सिविलाइज्ड है, और ब्लैक पीपल का Culture इंफीरियर है, कैनिबल है, अनसिविलाइज्ड है। इसीलिए गॉड ने उन वाइट पीपल्स को ये बर्डन दिया है कि वे अश्वेत लोगों को जाकर सभ्य बनाएं। यह है वाइट मैन्स बर्डन थ्योरी। अब देखिए, जो ब्लैक मैन है उनके अंदर सुपीरियर भाव जगाने के लिए एक नेग्रीट्यूड मोमेंट चला था जो ब्लैक कॉन्शियसनेस को जगाने की बात करता था। इससे FENNON बहुत प्रभावित हुए थे।
अब इनका एक लास्ट कॉन्सेप्ट आता है कॉलोनियल एलिनेशन। इसका मतलब ये होता है कि जो ब्लैक पीपल हैं वे कॉलोनियलाइजेशन के चलते अपने culture, language, social economic condition आदि से दूर होने लगते हैं और वेस्टर्न Culture को अपनाने लगते हैं, तो इसे ही कॉलोनियल एलिनेशन की कंडीशन कहते हैं। तो FRANTZ FENNON ने राष्ट्रीय मुक्ति आंदोलन में पूर्ण स्वाधीनता की बात की थी हिंसक क्रांति के माध्यम से। ये सारी बातें थी FRANTZ FENNON के बारे में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। Thank you so much for listening.